आखिरकार किसानों के सामने, किसानों के आगे सरकार को झुकना पड़ा। और ये तस्वीरें कुरुक्षेत्र की तस्वीरें, ये तस्वीर कुरुक्षेत्र की तस्वीर जहाँ पर किसान नाच रहे हैं, कूद रहे हैं, गाने बज रहे हैं वहाँ पर, और किसान एक बार फिर से अपना विजयी शंखनाद कर रहे हैं। आखिरकार सरकार पीछे हट गई, किसानों की जीत हुई है और कुरुक्षेत्र के अंदर सरकार ने मान लिया किसानों की जो मांगे थी वो किसानों की मांगे सरकार को माननी पड़ी। लेकिन इतनी आसानी से नहीं हुआ। चिलचिलाती धूप के अंदर 45 डिग्री टेम्परेचर के अंदर अपने आप को खपाना पड़ा, तब जाकर के सरकार जो है वो पीछे हटी है। ये काम कल भी हो सकता था, लेकिन किस तरह से जो है इस काम को खींच करके आज यहाँ तक लाया गया। और अभी क्या कुछ फैसला हुआ है, क्या कुछ किसान नेताओं के द्वारा कहा गया है, राकेश टिकैत ने बाहर आकर के बाइट दिया है, वो मैं आपको सुनाऊँगा। लेकिन सबसे पहले आप सुनिए, हमने एक हफ्ते तक संघर्ष किया, एक हफ्ते तक हमने संघर्ष किया और आज आप सबके सहयोग से हमारी मांग को सरकार ने मान लिया है। सूरजमुखी के बीज के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की मांग पर संयुक्त प्रेस प्रेस वार्ता में किसान नेता राकेश टिकैत और अन्य किसान नेता, तो सरकार ने जो है मांगे मान ली है। राकेश टिकैत ने और तमाम दो दूसरे नेता वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने इस बात को कहा है। और खुद कुरुक्षेत्र के जो डीसी हैं शांतनु शर्मा, उन्होंने सामने आकर के कहा है, यहीं पर जो है वो राकेश टिकैत और तमाम दूसरे किसान नेता मौजूद रहे और यहीं पर आकर के कहा कि हरियाणा सरकार हमेशा किसानों के समर्थन में खड़ी रही है। सूरजमुखी की फसल के लिए मुख्यमंत्री ने एमएसपी बढ़ाने पर सहमति जता दी है। तो एमएसपी बढ़ाने पर सहमति जो है वो आखिरकार जतानी पड़ी। चौसठ सौ रुपए जो सरकार की तरफ से एमएसपी था और अब जो है उस पर करीब चार हजार रुपए पहले जो है खरीद हो रही थी, लेकिन अब चौसठ सौ रुपए पर होगा। और डीसी साहब ने यहां पर आकर के कहा है कि कल से ही एमएसपी के ऊपर खरीद शुरू हो जाएगी। गुरनाम सिंह चढूनी की रिहाई को लेकर के क्या हुआ है वो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन उससे पहले आप राकेश टिकैत को सुनिए और राकेश टिकैत यहां पर क्या कुछ कह रहे हैं समझिए।
देखो, फैसला ये लिया है, हमारा यहाँ पे ये आंदोलन था कि एमएसपी पे खरीद शुरू हो। हमारा था कि एमएसपी पे खरीद शुरू हो और हमने वो रेट मांगा है जो देश के प्रधानमंत्री ने रेट कहा। ये लड़ाई थी देश के प्रधानमंत्री बनाम स्टेट के मुख्यमंत्री के बीच में, और हम आगे भी एमएसपी पर लड़ाई एमएसपी पे लड़ाई पूरे देश में लड़ेंगे और लड़ाई को लेकर चलेंगे, प्रधानमंत्री को आगे करेंगे। जो प्रधानमंत्री का रेट है वो हर स्टेट में देना पड़ेगा। प्रधानमंत्री का रेट है वो देना पड़ेगा, भारत सरकार का रेट है एमएसपी वो देना पड़ेगा। और एमएसपी गारंटी कानून के लिए बड़े आंदोलन की जरूरत पड़ेगी। ये बड़े आंदोलन की जरूरत शुरुआत यहाँ से हुई है।
तो ये आज आंदोलन यहाँ पर खत्म नहीं बल्कि यहाँ से शुरुआत हुई है। एमएसपी को लेकर के सरकार को जो है वो गारंटी देनी पड़ेगी और एमएसपी जितनी सरकार तय करती है कम से कम उतनी तो हम लेकर के रहेंगे और देश भर में जो है अब एमएसपी को लेकर के यहाँ से शुरुआत होगी। देखिए सरकार जो है ना वो किस तरह से छीछा लेदर कराती है, सरकार जो है वो किस तरह से जो है वो पूरे कार्यक्रम को जो है वो खुद ही बिगाड़ती है, ये चीज आप देखिए। देखिए ये तस्वीरें जो है वो कल मैंने आपको दिखाई थी, जरा देखिए किस तरह से भारी संख्या में आज ये जो किसान यहाँ पर नाच गा रहे हैं, कूद रहे हैं, वो इतनी आसानी से नहीं हुआ है। देखिए जरा किस तरह से चिलचिलाती धूप के अंदर ये तस्वीरें मैंने आपको दिखाई है, किस तरह से बड़ी संख्या में किसान जो है वो जुटना पड़ा, हजारों की तादाद में किसानों को आना पड़ा, पंचायत करनी पड़ी। लेकिन कल क्या हुआ था? कल ये हुआ था जब पंचायत चल रही थी, जब पंचायत चल रही थी उस वक्त में पाँच लोगों को करनाल के अंदर, करनाल जो है कुरुक्षेत्र के पास का ही जिला है और वही सीएम सिटी है, वहीं पर जो है करनाल में मनोहर लाल खट्टर ने जो है वो किसानों को बुलाया था और करनाल के अंदर बुला करके कहा कि बातचीत करेंगे, लेकिन बातचीत मानी नहीं गई। और उसके बाद में जब वो पंचायत हो रही थी उस पंचायत से ही ऐलान कर दिया गया कि चलिए रोड जाम करेंगे, हाईवे को जाम किया जाएगा, और हाईवे जाम हो गया। हाईवे जाम भी हुआ, लोग बैठे भी, और जिस वक्त में लोग बैठे थे करीब जो है ये कल दोपहर में दो ढाई बजे हाईवे जाम किया गया था। शाम होते होते जब मैं वहां पर मौजूद था तो लोग कह रहे थे कि अब जो है लाठी चार्ज होगी क्योंकि बहुत सारे किसान जो है वो पाँच छह बजे तक निकल जाएंगे, लेकिन लोग निकले नहीं, लोग निकले नहीं, लोग वहीं पर बैठे रहे, डटे रहे, और उसका नतीजा ये हुआ कि आज सरकार को झुकना पड़ा, पीछे हटना पड़ा और किसानों की मांगों को मानना पड़ा। और अगर इसको झुकना ना कहा जाए तो फिर क्या कहा जाए, क्योंकि ये तो मांग इनके पहले दिन से थी और 10 दिन पहले जब लाठियां चली थी उस बात को लेकर के चली थी और उससे पहले अल्टीमेट दिया गया था उस दिन के लिए, 6 जून के लिए। तो खैर अब जो है किसान यहाँ पर नाच रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, यहाँ पर डीजे चल रहा है, गाने बज रहे हैं, लोग जो है वो आपस में एक दूसरे को गले लगा रहे हैं। एक बड़ी जीत के रूप में इसको जो है वो किसान देख रहे हैं। लेकिन इसके तीन चार मायने हैं, तीन चार मायने हैं इस जीत के, किसानों के इस जीत के, और उसको समझना जरूरी है। देखिए एक बात तो जो है वो ये हो गया है कि यहाँ पर जो है ये प्रोटेस्ट या यहाँ पर जो ये आंदोलन वो खत्म नहीं हुआ है, ये उल्टा एमएसपी को लेकर के अब यहाँ से शुरुआत होगी।
अब हो सकता है कि एक बड़ी रणनीति बने एसकेएम की तरफ से, संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से, और संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से जब एक बड़ी जो रणनीति बनेगी एमएसपी को लेकर के, तो हो सकता है कि दिल्ली के अंदर कोई बैठक हो और बैठक दिल्ली के अंदर बुला करके एमएसपी पूरे देश में लागू की जाए। क्योंकि एमएसपी अगर आप समझेंगे, जितना आप समझ गए होंगे कम से कम अब एमएसपी क्या चीज है, तो एमएसपी हरियाणा और पंजाब के अंदर ही कुछ फसलों पर है, वो भी सब फसलों पर नहीं है। हरियाणा और पंजाब में है, बिहार में एमएसपी नहीं है, और कई राज्यों में जो है वो ना के बराबर कोई इक्की दुक्की चीजों पर, इक्की दुक्की फसलों के ऊपर एमएसपी मिल जाएगा आपको। वरना हरियाणा और पंजाब को अगर आप छोड़ दें, पश्चिमी यूपी का कुछ हिस्सा ले लें, तो बाकी जगह पर एमएसपी नहीं है। और हरियाणा और पंजाब वाले लोगों को पता है कि एमएसपी की ताकत क्या है और इसीलिए जो है वो इसके लिए लड़ते हैं। लेकिन बाकी लोगों को भी इस बारे में समझाना पड़ेगा। और अगर ये सब कुछ रहता है तो हो सकता है कि उसके बाद में जो है वही सितंबर के पास में, सितंबर दिसंबर के पास में जो है फिर से एक बड़े आंदोलन की कॉल जो है वो दे दी जाए कि या तो सरकार जो है वो मान जाए 2024 से पहले अगर अपना नुकसान नहीं करवाना चाहती है तो ठीक है, वरना ये एमएसपी को लेकर के यहाँ पर एसकेएम जो है वो सितंबर के आसपास में एक बड़ी कोई कॉल दे सकता है, या जिस तरह से पिछली बार हुआ था किसान जो है अपनी फसल जोत करके फिर आए थे, तो हो सकता है कि वो भी तस्वीरें हों। लेकिन एक बड़ी जीत यहाँ पर किसान जरूर देख रहा है। और किसान, मैंने कल भी आपको बताया था और आज सुबह भी मैंने आपको बताया कि जल्दबाजी में किसान नहीं रहता है कि देखिए नहीं हुआ, आज रात को नहीं हुआ तो क्या होगा, चार दिन भी लगेंगे, पांच दिन भी लगेंगे, महीना भी लगेगा, साल भी लगेगा। बैठ गए, बैठ गए हैं। और सिस्टम ऐसा है किसानों का, आधे लोग वहां रहेंगे, आधे लोग चले जाएंगे, फिर आधे लोग आएंगे, फिर आधे लोग चले जाएंगे। और अगर, अगर कहीं पर लाठीचार्ज हुआ कुछ भी, और बार बार जो है ये राकेश टिकैत की तरफ से और वहां पर जितने भी किसान नेता थे उनकी तरफ से कहा गया कि घर पर जरूर रहो, लेकिन ध्यान जो है वो मोर्चे के ऊपर रखना, अगर लाठीचार्ज हो तो गाड़ी अपना ट्रैक्टर लेकर के निकल पड़ना। और यही जो है उस सरकार को अब बड़ा खतरा हो गया है। सरकार यहीं से जो है वो डरती है और यहीं से पीछे हटती है, क्योंकि अगर ट्रैक्टर लेकर के जत्थेबंदियां चल पड़ी, ट्रैक्टर लेकर के लोग निकल पड़े, तो कितने लोगों को कहां तक रोकोगे, फिर बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी। और अब भी जो ये प्रोटेस्ट शुरू हुआ था, इसको लेकर भी जो है वो पक्के मोर्चे हो गए थे। आज सुबह मैंने आपको खबर दिखाई थी कि पक्के जो है वो लोहे के खंबे, लोहे के पोल जो है वो खड़े करने शुरू कर दिए थे, टेंट लगाने शुरू कर दिए थे। तो तस्वीर साफ थी और सरकार ने फिर सोचा कि चलिए क्यों बेवजह एक दूसरा किसान आंदोलन की शुरुआत की जाए, क्योंकि ये वही रोड है जिस रोड के ऊपर ये अभी धरना चल रहा था, जिस रोड को रोका हुआ था, यही रोड जो है वो आगे सिंघू बॉर्डर पर आता है दिल्ली के अंदर, और यही रोड जो है वो आगे कश्मीर तक जाता है। और इसीलिए आज आपने तस्वीरें देखी कि किस तरह से जब सेना का एक ट्रक वहां से निकला तो फिर कैसे जो है वो लोगों ने भी उसका जो है वो नारे लगा करके उसको जगह देते हुए जो है उसको निकलवाया। और दूसरा जो ट्रक में उस मौजूद थे, जो सिपाही मौजूद थे, जो अधिकारी मौजूद थे, उन्होंने भी किसानों को जो है वो सैल्यूट किया, सलाम किया। ज़ाहिर सी बात है, एक ही परिवार के एक ही जगह से निकले हुए लोग हैं तो समझते हैं, जवान भी किसान की बात को समझता है और किसान भी जवान की बात को समझता है। तो बहरहाल बड़ी जीत है, कोई दो राय नहीं है इसमें। और एक इसके लिए संघर्ष करना पड़ा और ये संघर्ष केवल दो दिन का भी आप मत मान करके चलिए कि कल का और आज का संघर्ष था, इसमें बात खत्म हो गई। छह जून से पहले भी एक संघर्ष चल रहा था, गुरनाम चडूनी के बारे में मैं आपको बता रहा था। गुरनाम चडूनी को लेकर के जो बात हुई है वो भी बात हो गई है किसान नेताओं की। गुरनाम चडूनी की रिहाई जो है वो तय हो गई है, गुरनाम चडूनी की भी रिहाई होगी, बाकी के जितने भी किसान नेता है उनकी भी रिहाई होगी, लेकिन एकदम से जो है वो रिहाई आज नहीं कर सकते हैं। हाँ, रिहाई होगी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उसमें एक दिन का या दो दिन का समय लग जाएगा। कोर्ट के अंदर जैसे भी उनका डॉक्यूमेंटेशन का जो प्रोसेस रहता है उसको पूरा करना पड़ेगा और उसके बाद में जो है वो रिहाई होगी और किसान जो है, तमाम किसान वहां पर रिहा हो जाएंगे, जितने केस हैं वो केस भी वापस हो जाएंगे। तो ये एक किसानों को जो है वो जीत का स्वाद वो चख रहे हैं और इसीलिए जब ये जीत का स्वाद चख रहे हैं तो इनको पता चल रहा है कि हाँ, बात बन सकती है, बस बनाने वाला होना चाहिए। लेकिन सरकार ना जाने क्यों, सरकार ना जाने क्यों अब इस मामले को जो है वो यहां तक लाने की बजाय छह तारीख को ही जो है खत्म किया जा सकता था, या छह तारीख को चलिए हो गया लाठीचार्ज तो इसको कल ही खत्म किया जा सकता था, लेकिन कल के बाद आज यहां पर खत्म हुआ है। तो ये चीजें फैल रही हैं और 2024 से पहले जो है वो ऐसा ना हो कि कहीं पर जो है ये सरकार के लिए बहुत बड़ी किरकिरी जो है वो एमएसपी बन जाए। तो बहरहाल शेयर करिए इस खबर को, हर कोई इंतजार कर रहा था क्या कुछ होगा, किसान मोर्चे पर किस तरह से जो है तस्वीर वहां पर निकल करके सामने आई है वो लोगों तक आप पहुंचाइए। आप क्या सोचते हैं किसानों की इस जीत को आप किस तरह से देखते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।